जय हिंद साथियों, आपके अलजेब्रा का दूसरा क्लास मैं आज लेकर आ गया हूं। पिछले क्लास में आप लोग को सिर्फ दो ही कंसेप्ट बताया गया था। आज तीसरा क्लास जो आपके सामने <clears throat> बहुत अच्छे और जज्बे के साथ रखने जा रहा हूं, जो देखिएगा शायद पिछले क्लास के तुलना में आज ज्यादा जुनून आप में जगे। तो आप लोग को पिछला क्लास में याद बता दिया गया था कि x square plus sorry x plus one by x बराबर अगर किस कोई वैल्यू दे रखा है, मान लीजिए पांच दे रखा हो, तो आपसे पूछता था एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर का वैल्यू क्या होता था। तो आप करते थे दिया गया मान का स्क्वायर कर लेते थे, अगर प्लस में है तो दो घटाते थे और माइनस में रहता था तो दो जोड़ देते थे, तब इसका क्या हो जाता था, वैल्यू निकल जाता था। तो कहने का सेंस पच पचे पच्चीस दो कम कितना हो गया ये तेईस। कल तक में आप लोग यही कर रहे थे। अगर यही में अगर आपको क्यू का बोलता था, पूछता था कि या क्यू का वैल्यू बताओ, तो आप क्या करते थे, दिया गया मान का क्यू कर लेते थे। और आपको बोलता था कि क्यू का मान निकालें तो आप करते थे इसका क्यू और उसके बाद अगर प्लस है तो माइनस कर लेते थे पांच गुना करके। किसमें पांच गुना करते थे, तीन में। तो पच्चीस पचे पच्चीसा से माइनस पंद्रह, तो इसका आप जवाब कितना देते थे, 110। कल तक में आप यही सीख रहे थे। अगर मान लिया जाए आपको फोर पावर में पूछा था तो पर भी आप जवाब दिए थे दो बार स्क्वायर करके। कितना बार स्क्वायर करके, दो बार स्क्वायर करके आप इसका जवाब दिए थे। अगर मान लिया जाए पावर सिक्स करेगा तो पर भी आप इसका जवाब कल दिए थे, यानी या स्क्वायर का क्यू कर दो या क्यू का स्क्वायर कर दो। कल तक तो आप यही जवाब दे रहे थे। यानी कि आप लोग जो कल आप सारा क्वेश्चन देखे, लगभग पांच छह सात जितना देखे होंगे, सब में इधर क्या चल रहा था, प्लस प्लस प्लस। लेकिन आज हम सीखेंगे जो क्या रहेगा इधर माइनस देखने को आपको मिलेगा। तो देखिए, यानी बोला जाए तो कंसेप्ट नंबर कितना हो जाएगा आज के लिए, थ्री। तो समझिएगा कॉन्सेप्ट क्या है। पहले हम एक क्वेश्चन लिख देता हूं उस कंसेप्ट के आधारित। अगर one x plus one by x बराबर कुछ वैल्यू दे रखा है, सपोज कीजिए आपका तीन दे रखा है, तो आपसे पूछ देगा एक्स स्क्वायर माइनस वन बटा एक्स स्क्वायर का वैल्यू क्या होगा। तो बहुत सोचने की बात है कि माइनस में पूछ दिया, स्क्वायर में करता था तो ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्म अप्लाई हो जाता था, लेकिन यहाँ किसमें है, माइनस में है। तो माइनस में है तो इसका मान थोड़ा निकालने के लिए एक दो बात को ध्यान में रखते हुए चलना है। चलना क्या है, जब इसका हम मान निकालेंगे तो A square minus B square के फॉर्मूला पर तोड़ते हैं तो एक बार क्या होता है, प्लस। फॉर्मूला याद है, A square minus B square बराबर एक बार प्लस और एक बार क्या होता है माइनस। इस फार्मूला के सहारे हम जितना भी माइनस का प्रश्न आएगा, या तो उस पर पावर 200, 300, 400, 500, 600 जितना रहे सारा का सोल्व करेंगे। यानी एक्स माइनस वन बटा क्या हो जाएगा एक्स। लेकिन यहां यही समझना है हमको, प्लस का तो मान मालूम है लेकिन माइनस को प्राप्त कहां से करेंगे, सबसे बड़ा आपके समस्या ही आएगा। तो माइनस को प्राप्त करने के लिए हम आपको दो पॉइंट बताते हैं, सिर्फ उसको दिमाग में रखना है। जैसे पिछले दिन में आप लोग कॉन्सेप्ट के रूप में दो गो याद रखें। अगर स्क्वायर में पूछता था, इधर प्लस रहता था तो वर्ग करके दो माइनस करते थे, इधर माइनस रहता था तो वर्ग करके दो जोड़ देते थे। अगर क्यू में पूछता था, इधर प्लस रहता था तो क्यू करके उधर तीन में गुना करके तीन घटा, उसमें क्या करते थे, घटा लेते थे। और इधर माइनस में रहता था तो तीन का उसका क्यू कर देते थे और तीन में गुना करके इधर लाके क्या करते थे, जोड़ देते थे। तो आज का कॉन्सेप्ट कुछ अलग है, जो कि कॉन्सेप्ट में आपको क्या देखने को मिलेगा, माइनस। कितना हो पावर रहे उससे मतलब नहीं है। तो आपका पॉइंट नंबर कितना हो गया, एक। आपसे कहेगा यदि a plus one बटा ए बराबर एक्स तो, तो a minus one बटा ए का वैल्यू पूछेगा। ध्यान में रहे, a plus one बटा ए बराबर एक्स तो a minus one बटा ए का वैल्यू पूछेगा। तो जो दिया गया मान उसको क्या कर लेना है, स्क्वायर कर लेना है। अगर माइनस में लाना है तो चार घटा देना है। अब अगर पॉइंट नंबर बोल दिया दूसरा, बस यही दो पॉइंट याद रखना है। तो दूसरा क्या वही सेम है, एकदम सेम टू सेम बोले। यदि अगर मान लिया जाए माइनस में दे दिया, क्या चीज में दे दिया, माइनस में दे दिया एक्स, यानी ए माइनस वन बटा एक्स, तो आपसे पूछेगा ए प्लस वन बटा एक्स का वैल्यू, तो आप एक्स स्क्वायर कर दीजिएगा, प्लस में पूछ रहा है तो चार क्या करना है, जोड़ देना है। बस यही दो पॉइंट आपको एकदम दिमाग में ऐड करके रख लेना है। इससे आपको रिलेशन जितना भी एनडीए, यूपी, जे जितना आप बोर्ड एग्जाम बोल लीजिए, जो भी लेवल में एग्जाम लेता है, एक ना एक प्रश्न इस लेवल से देखने को मिल जाता है आपको। तो आप अभी देखते हैं, इसको बस दिमाग में रख लेना, एकदम स्टार बना के, जितना स्टार बना करके याद रखिए आपको बेहतर करेगा। तो हम अभी देखते हैं और इधर आप लोग को समझाने का प्रयास करेंगे कि ताकि आपको सोल्यूशन करके जवाब नहीं दे, कलम निकालकर जवाब नहीं दे, बिल्कुल टिक मारे। तो आपके लिए हम थोड़ा मेहनत तो कर रहे हैं, लेकिन देखिए आप लोग हमें कुछ सहयोग करते रहिए।
यानी हमें इसका वैल्यू चाहिए। तो आप अभी क्या देखें कि हम जब इसको दो भागों में तोड़े तो एक बार प्लस और एक बार माइनस, तो हम प्लस का मान जा रहे हैं लेकिन माइनस का मान किधर से निकालेंगे। तो अभी आप लोग सीख चुके हैं कि अगर प्लस में दिया हुआ इसका मान पूछेगा तो तीन का स्क्वायर कर लेना है और चार को क्या करना है, घटा देना है। माइनस में कहेगा तो चार घटाना है, प्लस में कहेगा तो चार क्या कर देना है, जोड़ देना है। तो तीन तिया नौ और प्लस सॉरी माइनस कितना है चार, तो ये कितना आ गया रूट पांच। आपको उसका मान भी निकल गया, कुछ देर नहीं लगा। इसका वैल्यू कितना है थ्री और इसका वैल्यू कितना है रूट पांच, यानी ये कितना हो गया थ्री रूट पांच आंसर। तो परीक्षा में आप इतना सोल्व करने नहीं जाइएगा, डायरेक्ट दिमाग लगाना है, वो प्लस है एक माइनस का मान निकालना है, तो माइनस में क्या करते थे रूट ओवर, उसके अंदर जो मान दिया रहता है उसका स्क्वायर करते थे, और माइनस में निकालना है तो चार घटा देते थे, उसका मान हो गया प्लस का दिया रहता है, दोनों को अटैच करके गुना करते थे, जो आता है क्या हो जाता है आंसर। तो परीक्षा में आप इतना नहीं करना चाहिए। तो ये इतना दिमाग काम कब करेगा, जब आपको प्रैक्टिस रहेगा। जितना क्वेश्चन हम बता रहे हैं सारा को एक बार देखिएगा। जो है हम कहते हैं कोई भी एग्जाम हो इस अलजेब्रा से आपको एक ना एक क्वेश्चन लड़ेगा तो लड़ेगा, मैं ये गारंटी लेता हूं। तो अभी आपको देखिएगा ये अलजेब्रा का दूसरा क्लास है। ऐसा ऐसा हमें लगता है कि लगभग जो भी हो पंद्रह सोलह कम से कम उतना आएगा, और हमारा सारा वीडियो शुरू से अंत तक देखिएगा, तब आप बोलिएगा कि हाँ गड़े हुए मुर्दा में भी जान आ गया। तो देखिएगा ये तो आप समझ गए हैं। आप इसी तरह से हम इसमें क्वेश्चन चेंज करते हैं, आप लोग जवाब देकर बताइएगा क्या आप लोग से बन पाता है या नहीं। मान लिया जाए हम यहाँ कर दिए रूट पांच और यहाँ बना दिए इसको क्या चीज माइनस में, तो अब इसका जवाब हमें बताना है कि क्या होगा। आप समझिएगा तो दोनों प्रश्न अभी जो देखें, एक इसके पहले और एक अभी देखने जा रहे हैं, हमें लगता है कि आप लोग कुछ ना कुछ सीख चुके होंगे। तो कहने का मतलब हमें माइनस में है दिया हुआ, अच्छी बात है, और स्क्वायर है, तो इसको क्या करते हैं एक बार प्लस और एक बार क्या कर लेते हैं माइनस, जो कि आपको फार्मूला याद है A square minus B square बराबर अलजेब्रा का फार्मूला। तो माइनस का तो मान मालूम है लेकिन प्लस का मान मालूम है नहीं, तो क्या करेंगे हम इसका, सबसे पहले हम प्लस का वैल्यू निकालेंगे। तो प्लस का वैल्यू कैसे निकलता है, आपको पता है दिया गया मान को हम स्क्वायर करते हैं, और अगर प्लस में लाना है तो चार जोड़ते हैं और माइनस में लाना है तो चार घटाते हैं। तो यानी ये कितना हो गया आपका रूट नौ, रूट नौ का वर्गमूल कितना हो गया थ्री। बिल्कुल आसान हो गया ये तो, और क्योंकि इसका पूर्ण वर्गमूल निकल गया। तो प्लस का मान यहां सिर्फ रख देंगे थ्री और माइनस का मान तो क्वेश्चन में ही दिया रहेगा। तो इसका जवाब कितना हो गया थ्री रूट फाइव। क्या हमें लगता है आप समझ गए होंगे। चलिए तो आप समझ गए होंगे तो थोड़ा हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। आपको प्रश्न क्या कहेगा जो समझना है।
अगर मान लिया जाए आपको यहां बोल दे x plus one by x बराबर बोल दे कि रूट पांच हूं, कितना हो, रूट पांच हो, तो आपसे कह सकता है एक्स क्यू माइनस वन बटा एक्स क्यू का वैल्यू क्या होगा। देखिएगा अभी घात में क्या चल रहा था, टू, अब घात में क्या आ गया, थ्री, तो थ्री आ गया तो कुछ ना कुछ बात है तब तो थ्री आया है। तो यानी सबसे पहले इसमें क्या काम है, प्लस में दिया हुआ है तो इसका क्या कर लेना है, माइनस में भी मान मालूम कर लेना है। तो बताओ माइनस में मान मालूम कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये आपको पता है जो दिया हुआ है उसका स्क्वायर कर लेना है। और ये बताओ माइनस में लाना है तो चार घटा देना, प्लस में लाना है तो चार जोड़ देना है। तो ये बताओ रूट पांच के स्क्वायर पांच और ये कितना हो गया चार, घट के कितना आ गया एक, और ये इसका वर्गमूल कितना हो गया एक। बहुत अच्छा बात है, पूर्ण वर्गमूल निकल जाता है, थोड़ा कैलकुलेशन करने में आसान हो जाता है। लेकिन हमें मान किसका चाहिए, इसका। तो बाबू आप लोग के पता होगा ए माइनस बी के होल क्यू बराबर क्या होता है, A cube minus B cube minus three A B into A plus B क्या होता है, सॉरी क्या होता है ये, यानी ए माइनस बी के होल क्यू बराबर A cube minus B cube minus three A B into A minus B, A minus B. तो आप देखिएगा हमें इसका वैल्यू दिया हुआ है, दिया हुआ रह सकता है या प्लस में रहेगा तो उसको निकालना पड़ेगा। तो यहां पर हम क्या किए, निकाल लिए, तो आपको पता चल गया कि इसका वैल्यू एक है, यानी एक का क्या कर लेंगे क्यू, और ये तो हो गया ए क्यू माइनस बी क्यू। और इधर तो आपको पता चल रहा है कि तीन में गुना करके फिर क्या कर देना है, जोड़ देना है, तीन में गुना करके जोड़ देना है, तो किसका वैल्यू आ जाएगा, माइनस का। तो इसी तरह से आप लोग देखिएगा अगर हम इसका क्यू कर लेते हैं ए माइनस बी के होल क्यू बराबर, तो हम क्या लिखेंगे, A cube minus B cube minus three A B into A minus B, यही तो करेंगे। आप हमें बताइए इसका मान क्या मालूम है, जी मालूम है एक, यानी एक के क्या कर लेंगे क्यू। उसके बाद आप देखिएगा एक्स क्यू माइनस वन बटा एक्स क्यू, ए ये कट गया यानी थ्री, और इसका मान फिर कितना है, एक ही है, जो लाए हैं इसी का यूज होगा एक। तो हमें बता दीजिए एक के क्यू ए का उधर तीन गुना करेंगे, इधर आ जाएगा कितना हो जाएगा प्लस में तीन, एक्स क्यू माइनस वन बटा एक्स क्यू बराबर मान बता दीजिए कितना आ गया इसका, कितना आ गया चार। क्या समझ में आया? यानी माइनस में लाना है घात तीन का, यानी एक्स क्यू माइनस वन बटा एक्स क्यू का मान लाना है, तो क्या किए, सबसे पहले जो इधर दिया रहेगा उसको एक ही कास्ट में बना लेना है, प्लस है तो प्लस में, माइनस है तो माइनस में, माइनस में रहेगा तो क्या करना है, जो दिया हुआ रहेगा उसका क्यू कर देना है और तीन गुना करके जोड़ देना है। यानी कि याद कीजिए कंसेप्ट नंबर पिछला, यानी क्लास नंबर फर्स्ट में बताया गया, तो इसलिए आप पिछला क्लास जरूर देखिए, तब ये बात आपको यहां समझ में आएगा।
तो चलिए हम आगे बढ़ते, इसी तरह से एक प्रश्न और हम देते हैं। हमें लगता है आप लोग को ये बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अगर मान लिया जाए आपको यहां माइनस कर दे, क्या कर दे, माइनस, और मान लिया जाए आपको यहां प्लस कर देंगे और आपसे मान पूछे तो क्या जवाब नहीं दे दीजिएगा। पिछला क्लास का क्वेश्चन सेम हो गया, जवाब क्या देना है इसका, ये तो बिल्कुल आसान है, प्लस वाला क्या करना है इसका, क्यू कर देना है, क्या कर देना है इसका, क्यू कर देना, और तीन में गुना करके, तीन में गुना करके, तीन में गुना कर दे इसका। अब बताइए यहां माइनस है तो यहां प्लस होगा कि माइनस, माइनस रहता है तो प्लस, तो इसका क्यू करेंगे तो क्या हो जाएगा बताइए, रूट पांच गुने रूट पांच गुने रूट पांच, तो कितना हो गया पांच रूट पांच, और ये गुना किए तो रूट कितना पांच, तो जवाब कितना हो गया पांच और तीन आठ रूट पांच। ये तो प्लस वाला तो पिछला कंसेप्ट का क्वेश्चन है, इसमें तो कोई शक नहीं। तो आगे बढ़ते हैं, आप देखिएगा अभी हम थोड़ा और अप करते हैं। अगर सपोज किया जाए कि यहां पर आपका क्या दे दे, पावर फोर कर दे और यहां क्या कर दे, माइनस कर दे। अब इसका मान पूछेगा तो आप बताइए इसको क्या कर सकते हैं, स्क्वायर का स्क्वायर नहीं कर सकते हैं, स्क्वायर का स्क्वायर नहीं कर सकते, बताइए स्क्वायर का स्क्वायर पावर फोर होगा कि नहीं होगा, तो बताइए तो इसको आप दो भाग में तोड़ सकते हैं, तोड़िए दो भाग में, तो आप क्या कर सकते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर, उसके बाद इसको आप क्या कर सकते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस वन बटा एक्स स्क्वायर। तो आप समझिएगा इसका मान हमें निकालना है प्लस में सबसे पहले, क्यों, क्योंकि प्लस का मान यहां पर है तो प्लस का वैल्यू निकालना है। तो प्लस का वैल्यू कैसे निकलेगा आपको अभी बताए थे और पिछला कंसेप्ट से भी याद है कि क्या करते थे, प्लस के मान निकालना है तो इसका स्क्वायर करते थे और यहां माइनस रहता था तो दो जोड़ते थे, क्या करते थे, दो जोड़ते थे, तब ये किसका मान निकल जाएगा बताइए, एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर का क्या निकल जाएगा वैल्यू। तो यानी बता दीजिए कितना हो गया इसका वैल्यू, स्क्वायर से रूट कैंसिल, पांच और दो सात, यानी इसका वैल्यू आपको पता चल गया सात, लेकिन इसका वैल्यू आपको नहीं पता, तो क्या कर सकते हैं आप ही बताइए, बताइए इसका वैल्यू तो पता चल गया सात, लेकिन इसमें हम क्या कर सकते हैं, दिमाग लगाइए थोड़ा। यानी हम इसको लिख सकते हैं फिर वही बात A square minus B square के फार्मूला पर, क्या नहीं पता है A square minus B square का, एक बार जोड़ के और एक बार घटा के, जो कि अभी जस्ट यहां पर किए हैं, फिर वही कर रहे हैं। तो एक्स प्लस वन बटा एक्स और एक्स माइनस वन बटा एक्स, समझ में आ रहा है, एक बार जोड़ के और एक बार घटा के।
तो आप देखिएगा कि ये हो तो मान मालूम है, लेकिन प्लस का मान मालूम नहीं है। यानी सात गुने इसका मान हमें पता नहीं है और इसका मान मालूम है रूट पाँच। तो इसका मान क्या नहीं निकलेगा? अभी बताए थे, माइनस में दिया रहेगा, प्लस में लाना है तो क्या बोले थे? रूट ओवर जो दिया हुआ रहेगा उसका स्क्वायर करना है, अब प्लस में लाना है तो चार जोड़ देना है, बोले थे। तो यानी आप लोग बता दीजिए सात गुने रूट पांच के स्क्वायर करेंगे पांच, और पांच और चार नौ, नौ का वर्गमूल कितना हो जाएगा तीन, और ये कितना हो गया रूट पांच। तो हमें लगता है कि आप समझ गए होंगे सत्य या इक्कीस रूट कितना हो गया पांच। क्या आसान लगता है? ये सब सारा प्रश्न आसान लगेगा, और जब आप एग्जाम में बैठिएगा तो उस टाइम आपका दिमाग उड़ जाएगा। जाहिर सी बात है उड़ जाता है। क्यों क्यों उड़ता है पता है? क्योंकि आपका प्रैक्टिस नहीं रहता है। जिस दिन आपका प्रैक्टिस आपके हाथ में है, आपके काबू में है, तो उस दिन आपका मंजिल कदमों में होगा। ये मेरा वादा है। देखिएगा, आगे बढ़ता हूं और आपको पावर के दुनिया से जो आपके पावर डर बैठा हुआ है दिल में, उसको हटा देंगे। लोग पावर देख के डर जाते हैं, इतना पावर इतना बड़ा क्या होगा। अभी आगे देखिएगा तो पावर कितना रहेगा। अभी तो दूसरा ही क्लास है, क्लास पर क्लास निकलेगा अब, क्योंकि जब कूद <clears throat> जब कूद गए हैं रन में तो दिखा देना है। चलिए देखिएगा नेक्स्ट प्रश्न, यानी अब पावर कितना हो गया सिक्स। अब सिक्स पावर को हम क्या कर सकते हैं जरा आप लोग बताइएगा, तो लिख सकते हैं हम इसको क्यू का स्क्वायर, यानी कहने का मतलब हुआ कि पावर जब सिक्स करना है तो या तो क्यू के स्क्वायर या स्क्वायर का क्यू, दोनों सेंस में कुछ भी करके कर सकते हैं। यानी बोला जाए तो A square minus B square बराबर क्या होता है, तो एक बार जोड़ के और एक बार क्या होगा घटा के, यानी एक्स क्यू माइनस वन बटा एक्स क्यू। क्या इतना तक समझ में आ गया होगा? यानी कहने का मतलब हुआ कि अगर हमें इसका मान निकालना है इससे तो बिल्कुल आसान से निकल जाता है। क्या नहीं निकलता है? याद कीजिए जब क्यू का वैल्यू निकालना है तो जी जो दिया हुआ है उसको क्यू कर लेना है, जो दिया हुआ है उसको क्या कर लेना है, क्यू कर लेना है। और इसमें जोड़ेंगे या घटाएंगे आपको क्लास नंबर एक में कॉन्सेप्ट बता दिया गया। अगर प्लस रहेगा तो माइनस करना है, कितना में, तीन में गुना करके। क्यों तीन में गुना करते हैं? क्योंकि थ्री ए भी होता है और उधर प्लस रहता है तो इधर आके माइनस होता है, जो कि देख रहे हैं माइनस। तो यानी इसको हम कह देंगे 125 माइनस पंद्रह, यानी ये हो गया कितना 110। अब बात करेंगे इसका कि इसका वैल्यू कितना होगा। तो अभी बताए थे कि प्लस वाला का मान निकालना है तो इधर माइनस रहे या प्लस कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन माइनस वाला निकालना है तो इसके मान में क्या फर्क जरूर पड़ेगा, क्योंकि माइनस वाला हमेशा माइनस खोजता है लेकिन प्लस वाला पावर प्ले खोजता है, इसलिए बैट्समैन पावर प्ले में गर्दा छुड़ाता है। तो कहने का मतलब हमें सबसे पहले इसका मान चाहिए, तो इसका मान निकालेंगे वन बटे एक्स माइनस वन बटे एक्स का। तो याद कीजिए आज का पॉइंट एक और दो लिखा है, उसी में से एक कोई होगा, यानी कि इसका मान निकालना है तो दिया गया संख्या को क्या कर लेना है, वर्ग कर लेना है, और इसमें चार जोड़ेंगे कि चार घटाएंगे, यानी माइनस वाला में चार घटाएंगे और प्लस वाला में चार जोड़ेंगे, तो इसमें क्या हो जाएगा, चार घटेगा, तो पांच के स्क्वायर पच्चीस माइनस चार, तो यानी कितना हो गया रूट इक्कीस। बिल्कुल, तो यानी कहने का मतलब इसका मान तो आ गया, लेकिन हमें एक्स क्यू माइनस वन बटा एक्स क्यू के मान चाहिए। ये तो बिल्कुल आसान हो गया। अभी तो हम बोले थे कि जब इसका मान इसमें ला दीजिएगा तो याद कीजिए कॉन्सेप्ट वन, यानी कॉन्सेप्ट क्लास वन का कॉन्सेप्ट याद कीजिए, क्या था उसमें कि जब उसका निकालना रहता है प्लस वाला का तो क्यू करते हैं, तीन में गुना करके घटा देते हैं, माइनस वाला में जोड़ देते हैं। तो वही तो बात है, जो दिया हुआ है उसको क्या कर लेना है, क्यू कर लेना है। क्या कर लेना है, क्यू। और इसमें घटेगा कि जुटेगा आप बताइए। अब माइनस है तो तीन में गुना करके जोड़ना ही है ना, तो तीन में गुना करके क्या करेंगे, इसको जोड़ देंगे, तीन में गुना करके जोड़ देंगे, तो ये हो गया इक्कीस रूट कितना हो गया ये इक्कीस, और ये हो गया थ्री रूट कितना इक्कीस, तो ये जुट करके कितना हो गया चौबीस रूट इक्कीस। अब आपको जो आ गया ये आंसर गुना करके प्राप्त हो जाएगा। क्या आप हमें नहीं लगता है कि पावर अभी तक माइनस प्लस वाला सीख गए होंगे? अब इसके आगे लाजवाब और लाजवाब और पूरे एकदम क्या बोल सकते हैं उसके बारे में क्वेश्चन को जो आने वाला नेक्स्ट क्लास में बहुत बहुत मस्त रहेगा, इसलिए आप अगले क्लास को हमें लगता है कि आप मिस नहीं कीजिए, सब मत देखिए लेकिन अगले क्लास को मिस नहीं कीजिए। लेकिन आपको मैं पहले बता दिया हूं कि अलजेब्रा इस तरह से सिखा दूंगा कि जिस तरह से जब मुर्दा में जान आता है तो लगता है कि नहीं अब उठ रहा है, उसी तरह से आप सब में लगेगा कि हम अब लोग उठ रहे हैं किसके ओर, अलजेब्रा की ओर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।